हेलो गाइस, PSG का मारी YouTube चनल का और एक निया informative वीडियो पर आप सभी लोग का स्वाग आथे गाइस, आज का वीडियो ना बहुत ज़्यादा informative होने बाला है क्योंकि आज में बात करने बाला हो Under 20,000 बेस्ट गेमिंग विद अलराउंडर स्मार्टफोन के बारे में और गाइस, फ्रीफार कॉमेंट का ज्यादातर बंदा Under 20,000 मतलवेस मीड रेंच प्राइस के अंदर ऐसा एक स्मार्टफोन खरीदना चाता है, जहाँ पर गेमिंग अच्छा कैसा चल जाए, कैमेरा कॉलिटी अच्छा है, जिससे ओ ब्लोग या रिल्स बना सके उसके साथ डिस्प्ले क्वालिटी, बैटरी, बैकाप, चार्जिंग, साउंड क्वालिटी, सब कुछ अच्छा चाता है, और Under 20,000 के हिसाब से ऐसा एक स्मार्टफोन है, जिसको आप ओल डाउंडा स्मार्टफोन बोल सकते है, और ओ स्मार्टफोन मेरे आहाद में है, खेल लाओ, फ्रीपायर गेम के बारे में हाड एक प्रोस और कॉंस में इस वीडियो पर आप लोगों को दीखाऊंगा, वीडियो तो बहुत ज्यादा है, इसलिए प्लीज गाइस वीडियो को पुरा एंग तक जरूर देखना, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा इस और डाउट बारे में, और बहुत सरे बंदा बोलता है भाई, डिस्पले के ओपर तुमारा फेस रिपील हो गया, मेरा फेस रिपील पहले हो चुका है, मैसे स्मार्ठों के मादद सही देली ब्लॉक वीडियो बनाता हूँ, सो मेरा सेकेंड चनल को उपर आपको Realme Nazo 50 Pro 5G स्मार्फोन का कैमेरा क्वालिटी के बारा में भी अंदर अलग जाएगा इसलिए गाइस मेरा सेकेंड चनल को एक बार जरूर चेक आप कर सकते हो आप आपके फोन को पर रेट डॉटर जेनरे सेंसिविटी कितना परसन रखते हो और ग्राफिक्स देख सकते हो गाइस पूरा मैक्स है उसके सथ हाई डेस हाई है सैड़ ओन है कालर फिल्टर वीविड है और हाई पेस का ओप्शन भी हाई करके रखा में सो यहाँ पर मैक्स ग्राफिक्स के उपर गेमिंग पर्फॉमेंस होने बाला है मैक्स लेविल पर मैं गेम को खेलने बाला हूँ सबसे पहले यहाँ पर मैं गाइस देख से तो 4 वर्ट सेश पूर क्लैस स्कौर्ट मैच स्टार्ट कर दिया अभी गाईस गेम के अंदर आए अब ही गाइस गेमिंग के अंदर आने के बाद यहाँ पर देखे तो पहेदा राउंड तो क्लेया स्कॉड फोर बार्सिस फोर मैच का स्टार्ट हो गया है सामने गाइस यहाँ पर देखे तो फाइड चल रहा है मैं आपर हाफ सब कर लेता हूँ सामने और एक बंद था इसको भी बाई ओपी बाई हेडशोर मार दिया लास्ट अनी में बचा है देखते गाइस और बहुत जादा ढूनने के बाद भी गाईस ओने मेरे को नहीं मिला मेरा टीम मेट ही उसको खतम कर दिया देख सकते हो और दो हेड्सोर के साथ पहले राण तो बहुत जादा बढ़िया बोल सकते है इस स्मार्टफोन का क्यूंकि यहाँ पर आपको 90 हर्स सूपर एमोलेट डिस्पले देखने के लिए मिलता है उसके साथ 360 हर्स टास सेंप्लिंग डेड भी है जिसके वाज़े से सेंसिपिटी पुरा मक्षन का जैसे देखने के लिए मि चुछ省 स्मार्टफोन को हाथ में पकड़ने बात उसके साथ यह समार्टफोन उदना ज्यादा भाड़ी भी नहीं है हलका फुल का स्मार्टफोन है और इस समार्टफोन के डिस्प्ले को पर जो फीचर मिरी वोगरीशिया लग ुछन इन दीस्प्ले जाता है, Mediatek की तरब से Diamond City 920, Octa Code 5G चिपसेट, और यह चिपसेट बहुत ही ज्यादा Powerful चिपसेट है, Power Efficient चिपसेट है, यहाँ पर आपको Enthusi Benji Max Code देहने के लिए बिलता है, जिसके वाज़र से Heat Efficient से, Power Efficient से, बैटरी बैकाप बहुत बढ़िया देखने के लिए मिलता है इस स्मार्टफोन के अंदर, और बैटरी बैकाप की बात किये है तो, बैटरी स्पेसिपिकसन को भी एक बात देख लेता है, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको देखने के लिए मिल जागा 5000 एमेज इसका एक मैशिब लिथियान आईउन पॉलीमर्य बैटरी और इस मैसिब बैटरी को चार्ज कर लिए, बोक्स के अंदर ही 33 वाट का चार्जर देखने के लिए मिलता है, अभी के रहें पर हार एक स्मार्टफोन बैट चार्जर को हर्य है लेकिन इस स्मार्टफोन का ऑटर गर एक बहुत बहुत कि इस अब तकलो को समय को स्माइतों का बहुत निय लेंट्वर मेंडी से उपर दो क्वालिटी भी बहुत बढ़िया देखने के मिलता है अगर कैमेरा क्वालिटी चेक करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्सर पर मेरा सेकेंड चैनल का लिंक है और ओ है गाइस मेरा बेंगॉली ब्लॉग चैनल जहां पर मैं हाड एक ब्लॉगिंग सूट करता हूँ रिवी नाज़ो 50 प्रो 5 जी स्मार्टफून के मददस थी तो वहाँ पर आपको इस स्मार्टफटवन का कैमेरा क्वालिटी के बड़े में बहुत बड़िया अंदजा लग जाएगा और गाइस स्मार्टफथान का अंदर और एक फिचर मेरेको बहुत ज्या इंप्रेसिव ल Bluetooth का support देखने के लिए मिल जाता है जो एक काई इस बहुत ही बाइतनी फीचर से रियल में नाजो 50 प्रो 5G smartphone अंडर 20,000 एक बैरेन स्मार्टफोन बोल सकते हो जहां पर camera specification, battery specification, gaming features भी बहुत बढ़िया देखने के निलता है और gaming performance की बात करें तो गाइस यहां पर class court 4 vs 4 match का अंदर थोड़ा सा भी lags या flame drops देखने के लिए नहीं मिला है उसके साथ headshot भी अच्छा कासा लग जाता है मतलब के इस sensitivity भी टॉप notch है 90 Hz सुपर हमुलर डिस्प्ले के बाचे से sensitivity बहुत बढ़िया देखने के लिए और 360 Hz टास sampling rate भी है जिसके वाज़े से स्मार्टफोन का अंदर गेम खिलने पर तो मज़ा जाता है लेकिन गेम खिलने के टाइम एक प्रबल्म मेरे को सिस्मार्टफोन का अंदर फेस और इसके बार में मैं एक डीटेल्स में वीडियो बनाया था अगर उस वीडियो को नहीं देखा तो डेस्किप्शन पर लिंक है या उपर आई बटन पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा तो उस वीडियो को एक बार जरूर चेक आउट कर लेना सो गेमिंग पर्फोमेंस बहुत ही बढ़िया है लेकिन एक ही इसू है जो एक कालेक्सान पैक डीरिट का इसू और ये स्मार्फोन अभी के टाइम पर आपको 22,000 पर देखने के लिए जाएगा लेकिन एमाजन पर सेल तो लगड़ा एक हार एक मैना पर सो सेल के अंदर ये स्मार्फोन मेरे को मिला था सेर्फ और से फिप्टीन थाजन प्राइस पर लेकिन आपको सेल के अंदर ये स्मार्फोन अभी के टाइम पर 17-18,000 का अंदर देखने के लिए मिल जाएगा सो गाइस कोई भी सेल के लिए थुरा सा वेट कर जाना और 22,000 पर ये स्मार्टफोन उधना ज्यादा वैलू पर मानी प्रोभाइड नहीं करता है सो अगर ये स्मार्टफोन 18,000 के अंदर देखने के मिल जागा तो बेस्ट वैलू पर मानी बोल सकते हो इस स्मार्टफोन को सो गाइस आज के वीडियो पर इतना ही मिलते है और एक नया इंपर्मेटी वीडियो को लेकर तप तक लेए गाइस बाई बाई